सेर का बच्चा भैंस के कुदे के अंदर फस गया है अब वह बच नहीं सकता भैंस के एनस के अंदर आक्सिजन की भारी कमी होती है और हर मिनट वो आक्सिजन खत्म होती जाती है जिससे म्रत्यु का खत्रा और जादा बढ़ता जाता है अगर इसी बक्त इस बच्चे को भेंस के एनस के अंदर से नहीं निकला गया तो इसका अंतिम प्रड़ा मृत्य हो सकती है साथ सेर के बच्चे को ये नहीं पता था और उसने कभी सोचा भी नहीं होगा कि वो एक दिन भेंस के एनस में फस जाएगा और उसका दम घुटने लगेगा आम तोर पर जंगल का राजा कहा जाने वाला सेर जिनकी मुख खुराग भेंसे और उनका लजीज भोजन भेंसे ही होती है लेकिन कई भार दुर घटना बस ऐसे घटनाएं घट जाते है ये कोई अच्छे संकेत नहीं है जंगल के राजा के लिए लेकिन इस वक्त उसके पास और दूसरा चारा नहीं है वहीं बगल में मादा सेरनी इस मरे हुए भेंस को खा रही है उसे अपने बच्चे का कोई भिध्यान नहीं है लेकिन थोड़ी दूर पड़े एक नर सेर को लग रहा है कि हालात थोड़े खराब है इसलिए वह पास जाकर इस इस्थिति का मुआयना करता है